मैं विकास विश्वकर्मा आप सबका स्वागत करता हूं हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Vikash_Study_Point_VSP। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Political science का चैप्टर नंबर 2 स्वतंत्रता, Liberty जिसको इंग्लिश में कहते हैं। ये इसका पार्ट 2 है। पार्ट 1 अपलोड हो चुका है। पार्ट 2 देखने से पहले पार्ट 1 कंप्लीट कर लें। आइकन बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, या तो आप प्लेलिस्ट, प्ले स्टोर से, सॉरी, प्लेलिस्ट में जाके भी देख सकते हैं। ठीक है, बाकी आपको नोट्स, नोट्स लेना है तो ये नंबर आपका seven zero double one nine one two seven nine three पे आप मैसेज कर सकते हैं और आपको इंग्लिश और हिंदी में दोनों टाइप्स के नोट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। चलिए बात करते हैं हम अगले पार्ट की। यहाँ पे देखिए, पिछले पार्ट में हमने काफी हद तक के टॉपिकों को हमने कवर अप किया था। अब नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा वो लिखा है स्वतंत्रता की सकारात्मक अवधारणा। यहाँ पे हम दो चीज देखेंगे, एक सकारात्मक और एक नकारात्मक। जैसा कि आपको पता है, जो स्वतंत्रता होती है, जो क्या होती है, स्वतंत्रता होती है, स्वतंत्रता दो टाइप्स की होती है। एक होती है स्वतंत्रता का सही यूज करना, यानी कि सही वे में यूज करना, और एक होता है जी गलत वे में यूज करना। सही को क्या बोलते हैं, उचित बोलते हैं, और गलत को क्या बोलते हैं जी, अनुचित बोलते हैं। इतनी चीज मैंने आपको समझा दिया था। तो यानी कि आप एक चीज आप देखते हो कि व्यक्ति को स्वतंत्रता तो दी गई है, साथ ही साथ उनको गलत करने पर रोक भी लगाया गया है। ठीक है, गलत करने पे क्या लगाया गया है, रोक लगाया गया है। यानी कि स्वतंत्रता जहां पे होगा वहां पे एक चीज और लिखा जाएगा कि अगर गलत कोई व्यक्ति करता है तो उसको वो रोका जाएगा। यानी कि अनुचित जो कार्य होते हैं उस पे क्या लगाया जाएगा, प्रतिबंध लगाया जाएगा। क्या लगाया जाएगा, प्रतिबंध। इतनी चीज समझ में आ गई। तो अब यहाँ पे देखते हैं स्वतंत्रता की सकारात्मक धारणा। यहाँ पे स्वतंत्र, सकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ है जिसमें उचित प्रतिबंध होते हैं। उचित प्रतिबंध, क्या, उचित प्रतिबंध, उचित प्रतिबंध होते हैं, उसी को क्या बोलते हैं, स्वतंत्रता, सकारात्मक स्वतंत्रता। ठीक है, उचित प्रतिबंध यानी कि सही प्रतिबंध। अगर कोई व्यक्ति को स्वतंत्रता मिली है तो जाहिर सी बात है अगर वो चोरी करेगा तो उस पे रोक लगाया जाएगा, यानी कि उचित प्रतिबंध लगाया जाएगा। ठीक है, आगे, इस स्वतंत्रता में राज्य व्यक्ति के सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक विकास के लिए दखल देने का अधिकार है। यानी कि कहने का मतलब है अगर सरकार को ऐसा लगता है कि व्यक्ति या फिर समाज के आर्थिक राजनीतिक विकास के लिए दखल देना जरूरी है तो वो दे सकता है। ऐसी स्वतंत्रता को सकारात्मक स्वतंत्रता कहते हैं।
इसके अनुसार राज्य को नागरिकों के कल्याण के लिए सभी क्षेत्रों में कानून बनाकर दखल देने का अधिकार है। ज़ाहिर सी बात है, आप देखते हो कि विभिन्न प्रकार के कानून बनाए गए हैं, जिसकी वजह से हम, हमारा जीवन अच्छे प्रकार से चलता है। सबको, जैसे मैंने एग्जाम्पल पिछली बार भी दिया था कि सबको अधिकार है 18 वर्ष से अगर वो ऊपर हो गए हैं तो वो जाके वोट दे सकते हैं। क्या दे सकते हैं? वोट दे सकते हैं। तो ये इसके लिए वो स्वतंत्र है, लेकिन क्या वो बार बार वोट दे सकते हैं? मतलब एक बार वोटिंग है, लेकिन आप बार बार जा रहे हो वोट देने तो क्या है? आपके स्वतंत्रता के खिलाफ है। आप सिर्फ़ कितनी बार वोट दे सकते हो? एक बार में एक बार। बात समझ में आ गई? तो ये चीज़ है। तो अगर आप स्वतंत्रता का सही ढंग से पालन करोगे तब तो ठीक है, लेकिन अगर स्वतंत्रता का गलत यूज़ करोगे, गलत यूज़ करोगे तो उस टाइम पे आपको प्रतिबंध लगाया जाएगा। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, इस अवधारणा के अनुसार कानून व्यक्ति की स्वतंत्रता में वृद्धि करता है। ज़ाहिर सी बात है, कानून बनाया क्यों जाता है? ताकि हर एक व्यक्ति सही काम कर सके, लेकिन अगर वो गलत काम करता है तो उसको रोका जाएगा। तो इसके अनुसार क्या होता है कि जो भी कानून बने हुए हैं वो हमारी स्वतंत्रता को बढ़ाती है। आप देखते हो अगर आप सही काम करते हो तो कानून भी आपके साथ होती है, होती कि नहीं होती है? तो इसी वजह से कानून भी आपका सपोर्ट करती है, जिसकी वजह से हमारी स्वतंत्रता में वृद्धि हो जाती है। दूसरा बात कर लेते हैं, स्वतंत्रता की नकारात्मक धारणा। अब नकारात्मक धारणा में क्या है कि जो भी प्रतिबंध है ना वो कम से कम हो, कम से कम प्रतिबंध लगाओ, ठीक है। अगर आप चोरी भी करते हो तो भी प्रतिबंध लगाओ, हाँ भाई चोरी कर सकते हो। तो अगर आप ऐसी चीजें हैं तो ये स्वतंत्रता की नकारात्मक धारणा है। इसका डेफिनेशन क्या है? इसके अनुसार वह सरकार सर्वोत्तम है, यानी कि बहुत बढ़िया है, जो कम से कम क्या करे, शासन करे, कम से कम शासन करे, कम, कम से कम लिमिट लगाए, ठीक है। नकारात्मक स्वतंत्रता की ये धारणा होती है। आगे, नकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ है किसी प्रतिबंध का न होना, यानी कि कोई चोरी चकारी कर रहा है, कोई कुछ भी कर रहा है, प्रतिबंध ना हो जी, ये नकारात्मक स्वतंत्रता है। लेकिन सकारात्मक स्वतंत्रता क्या है? अगर आप सही काम कर रहे हो तो आपका सपोर्ट करेगी, गलत काम करोगे तो रोकेगी, यह है सकारात्मक स्वतंत्रता, ठीक है। तीसरा, इसमें राज्य का व्यक्ति पर काफी सीमित नियंत्रण होता है, यानी कि जो राज्य है वो किसी व्यक्ति पर क्या करती है, कम नियंत्रण करती है, यानी कि लोगों को जो मर्जी करना है करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यह है स्वतंत्रता की नकारात्मक धारणा। आगे, स्वतंत्रता के नकारात्मक धारणा के अनुसार कानून व्यक्ति की स्वतंत्रता में बाधा पहुंचाती है। अभी हमने स्वतंत्रता का सकारात्मक धारणा में क्या पढ़ा कि कानून जो होती है व्यक्ति की स्वतंत्रता में वृद्धि करती है, लेकिन नकारात्मक अवधारणा क्या होती है कि कानून जो है हमें हर एक काम को करने से रोकती टोकती है, इसी वजह से क्या है ये हमें बाधा पहुंचाती है। तो ये है अंतर सकारात्मक धारणा नकारात्मक धारणा।
सकारात्मक धारणा सही कामों को सपोर्ट करने के लिए होता है और नकारात्मक धारणा ये कहती है कि जी हमें सरकार या गवर्नमेंट जो भी है हमारे कामों में हस्तक्षेप ना करे, हम जो कर रहे हैं करने दो। ये होती है नकारात्मक अवधारणा। आई होप सो आपको दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया होगा। बढ़ते हमारे अगले क्वेश्चन, अगले टॉपिक की ओर। अगला टॉपिक है सामाजिक प्रतिबंध क्या है। तो यहाँ पे देखिए लिखा है कि समाज में किसी व्यक्ति या समूह या जाति पर लगे प्रतिबंध को सामाजिक प्रतिबंध कहते हैं। जैसे भारत में काफी समय तक कुछ जातियों को मंदिर में नहीं दी, जाने दिया जा रहा था। इस प्रकार के प्रतिबंध से व्यक्ति की स्वतंत्रता क्या होती है, कम होती है। जैसे कुछ वर्ग ऐसे थे, कुछ वर्ग ऐसे थे जिनको मंदिर में प्रवेश करने की इजाजत नहीं होती थी और ऐसे प्रतिबंध को सामाजिक प्रतिबंध कहते हैं और ऐसे प्रतिबंध से व्यक्ति की जो स्वतंत्रता है उसमें कमी आ जाती है, इसे सामाजिक प्रतिबंध कहते हैं। अब हम देखेंगे टॉपिक प्रतिबंधों का स्रोत, यानी कि प्रतिबंध आखिर ऐसे कौन से कारण है जिसकी वजह से जो प्रतिबंध है वो उत्पन्न हुए। ठीक है, तो पहला चीज है बलपूर्वक व कानून के माध्यम से। आपको पता है कि कई सारे ऐसे वर्ग थे जो बल, बलों का यूज करते थे, ताकतों का यूज करते थे और जिसकी वजह से प्रतिबंधों को होना बहुत ज्यादा आवश्यक हुआ। और ये होता किसके द्वारा है, कानूनों के माध्यम से होता है। ठीक है, तो बलपूर्वक वो कानून के माध्यम से ये प्रतिबंधों का स्रोत हो जाएगा। दूसरा, प्रभुत्व और बाहरी नियंत्रण हो। कहने का मतलब यह है कि कई लोगों का प्रभुत्व हुआ करता था जिसकी वजह से प्रतिबंधों का होना, यानी कि प्रतिबंध होना आवश्यक हो गया, इसी वजह से प्रतिबंध यहाँ से लगाना स्टार्ट हो गया। आगे, कल्याणकारी राज्य, कल्याणकारी राज्य आपको बनाना है, अच्छा राज्य बनाना है तो प्रतिबंधों का होना आवश्यक है। ठीक है, क्योंकि अच्छा राज्य बनाओगे तो जाहिर सी बात है कि हर एक समाज में सारे अच्छे लोग नहीं होते, कहीं ना कहीं बेकार लोग भी होते हैं, तो उन बेकार लोगों को कंट्रोल में करने के लिए प्रतिबंध का होना आवश्यक हो जाता है। आगे, ठीक है, आर्थिक असमानता के कारण, आर्थिक असमानता के कारण क्या होता है कि विभिन्न प्रकार के भेदभाव उत्पन्न हो जाते हैं। तो भेदभाव उत्पन्न हो जाते हैं तो जो अमीर वर्ग होता है वो गरीबों को टॉर्चर करने लगता है। तो इस वजह से क्या होता है, प्रतिबंधों की आवश्यकता हो जाती है, प्रतिबंधों का होना आवश्यक हो जाता है। आगे, सामाजिक असमानता के कारण, ये भी वही सिचुएशन है, आर्थिक असमानता, समाज में कोई असमानता हुई तो उस टाइम पे असमानता की वजह से प्रतिबंधों का होना आवश्यक हो जाता है। तो ये विभिन्न टाइप्स के स्रोत है जहां से प्रतिबंध निकलते हैं। अब इनकी आवश्यकता क्या होती है, तो पहली चीज सीमित संसाधनों को उचित बंटवारा करने के लिए। मान लो सामाजिक असमानता है, असमानता यहाँ पे समानता तो है नहीं, लेकिन इसमें समानता स्थापित करने के लिए जाहिर सी बात है प्रतिबंध लगाना पड़ेगा कि भाई सबको समान रूप से जो भी चीज है वो मिलनी चाहिए, जो भी संसाधन है वो चीज मिलनी चाहिए, ठीक है। दूसरा चीज, टकराव की स्थिति को रोकने के लिए कई बार ऐसा होता है कि लड़ाई की स्थिति पैदा हो जाती है, तो उस स्थिति को रोकने के लिए प्रतिबंधों की आवश्यकता होती है। प्रतिबंध बेसिकली है क्या? प्रतिबंध का मतलब होता है कोई भी गलत काम करने से रोकना, कोई भी गलत काम करने से रोकना, ठीक है। या फिर सिंपल सी बोल दो, प्रतिबंध का मतलब होता है रोकना, ठीक है, ये चीज है। आगे, सार्वजनिक कल्याण के लक्ष्य हेतु, यानी कि सार्वजनिक यानी कि सबका विकास करने के लिए प्रतिबंधों की आवश्यकता होती है, क्योंकि प्रतिबंधों की आवश्यकता जब हम सबकी बात करते हैं तो उस टाइम पे आपको पता है कि अच्छे व्यक्ति, बेकार व्यक्ति, हर टाइप्स के व्यक्ति होते हैं, तो जो गलत व्यक्ति हैं उनको रोकने के लिए प्रतिबंधों की आवश्यकता होती है। दूसरा, दूसरे व्यक्ति के अधिकारों की पूर्ति के लिए अगर किसी व्यक्ति का शोषण हो रहा है, उसके अधिकारों का हनन हो रहा है, तो उस टाइम पे जो व्यक्ति की, जिस व्यक्ति की वजह से दूसरे व्यक्ति का अधिकारों का हनन हो रहा है, उस व्यक्ति पर क्या लगाया जाएगा? प्रतिबंध लगाया जाएगा, ठीक है, ताकि वो किसी के अधिकारों का हनन ना कर पाए। आगे, मुक्त समाज में अपने विचारों को बनाए रखने व जीने के अपने तरीके विकसित करने के लिए प्रतिबंधों की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो इस तरीके से प्रतिबंधों की आवश्यकता क्यों होती है ये आपने समझ गए, और प्रतिबंधों के स्रोत कहाँ कहाँ से निकले हैं ये चीज आपने समझ गया, मतलब समझ लिए, और साथ ही साथ सामाजिक प्रतिबंध क्या होते हैं ये चीज भी आप समझ लिए हैं। बढ़ते हमारे अगले टॉपिक की ओर। अगला टॉपिक है राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए लड़ने वाले दो नेताओं के नाम। तो दो नेता कौन है? एक है महात्मा गांधी जो कि भारत के हैं, और एक नेल्सन मंडेला जो कि दक्षिण अफ्रीका के हैं। आपने इनका इमेज पहले वाली जो पार्ट वन थी उसमें तो आपने देख ही लिया है। आगे बात करते हैं प्रतिबंधों की आवश्यकता क्यों होती है। अभी पीछे हमने बात किया, लेकिन एक बार और कर लेते हैं। समाज के प्रत्येक व्यक्ति के व्यक्तिगत विकास के लिए प्रतिबंधों की आवश्यकता होती है, मनमानी को रोकने के लिए प्रतिबंधों की आवश्यकता होती है। साथ ही साथ समाज में अराजकता, अराजकता का मतलब दंगे फसाद, लड़ाई झगड़े को रोकने के लिए, कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए प्रतिबंधों की आवश्यकता होती है। I hope so समझ में आया होगा। बढ़ते हमारे अगले टॉपिक की ओर। अब हम यहाँ पे बात करेंगे स्वतंत्रता के चार संरक्षक कौन है। संरक्षक का मतलब होता है उस चीज को रक्षा करने वाले कौन है। तो पहली चीज तो ये है प्रजातंत्र की स्थापना। प्रजातंत्र की स्थापना होने से सभी व्यक्तियों को पावर मिल जाता है, क्योंकि लोकतंत्र या प्रजातंत्र में हर एक व्यक्ति का योगदान होता है। तो जब हर एक व्यक्ति का योगदान होता है तो हर एक व्यक्ति पावरफुल है। तो इसी वजह से स्वतंत्रता के एक संरक्षक में यह भी है स्वतंत्रता, प्रजातंत्र की स्थापना। यहाँ देखिए, प्रजातंत्र की स्थापना से राज्य में नागरिकों की सुनिश्चित, नागरिकों की सुनिश्चित होती है, ठीक है। आगे, स्वतंत्रता की स्थापना के लिए लोकतंत्र का होना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि स्वतंत्रता तभी हो पाएगी जब लोकतंत्र स्थापित हो, सारे व्यक्ति स्वतंत्र हो। आगे, प्रजातंत्र में शक्ति का जो स्रोत होती है जनता होती है, सिंपल सी चीज है। शासन जनता के आधार पर चलाया जाता है, जिस हिसाब से जनता चाहती है उस हिसाब से चलाया जाता है। स्वतंत्रता को छीनने वाली सरकार को प्रजातंत्र में आसानी से चुनाव के द्वारा हटाया जाता है। अगर मान लो कोई ऐसा सरकार है जो आपकी बातों को नहीं मानता तो उस टाइम पे आप अगली बार उनको चुनाव में हरा कर दूसरे सरकार को ला सकते हैं। तो ये हो गया। दूसरा, मौलिक अधिकारों की वजह से भी आपके स्वतंत्रता को बचाया जाता है। जैसे मौलिक अधिकार में एक तो स्वतंत्रता का अधिकार भी दिया गया है, तो स्वतंत्रता की सुरक्षा तभी सुनिश्चित की जाती है जब नागरिकों के अधिकार, अधिकारों एवं स्वतंत्रता की घोषणा संविधान के मौलिक अधिकारों में ही कर दी गई, कर दी जाए। ठीक है, साथ ही साथ संविधान में लिखे गए अधिकारों और स्वतंत्रता को कोई भी सरकार आसानी से उल्लंघन नहीं कर सकती है। जैसा कि आपको पता है, मौलिक अधिकार में इस चीज का प्रावधान किया गया स्वतंत्रता का अधिकार, जिसका उल्लंघन ना तो सरकार कर सकती है ना तो कोई व्यक्ति कर सकती है। आगे, शक्तियों के विकेंद्रीकरण। शक्तियों का विकेंद्रीकरण का मतलब क्या होता है कि शक्तियों को बांट देना। महात्मा गांधी ने इस चीज पे ज्यादा जोर दिया था, यानी कि हर एक लोगों में शक्तियों को बांट दिया गया है, जो भी जिस हिसाब से उस हिसाब से शक्तियां दे दी गई हैं। तो विकेंद्रीकरण होना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है, इसकी वजह से लोगों को अपने अपने अधिकार मिलते हैं, जिसकी वजह से वो कोई भी काम कर सकते हैं। स्वतंत्रता की सुरक्षा के लिए शक्तियों का विकेंद्रीकरण होना बहुत ही ज्यादा जरूरी था। ठीक है, जरूरी है भी। आगे, शक्तियों के केंद्रीकरण से विकेंद्रीकरण शक्तियों को बांट देना, केंद्रीकरण शक्तियों को एक जगह पे कर देना। तो ये देखिए क्या लिखा है, शक्तियों के केंद्रीकरण से राज्य में निरं-, निरंकुशता को बढ़ावा मिलता है। निरंकुशता का मतलब क्या होता है, मान लो कि जैसे शक्तियों के एकीकरण से जो राज्य क्या होता है, राज्य पावरफुल हो जाता है, क्योंकि सारी शक्तियां किसको मिलती है, राज्य को मिलती है। और इसकी वजह से एकाग्रता जो होती है, एकाग्रता इसका मतलब होता है निरं-, निरंकुशता का मतलब क्या होता है, एकाग्रता। तो यानी कि जब राज्य ही पावरफुल होगा तो जाहिर सी बात है राज्य अपनी मनमानी करेगा। ठीक है, तो इसी वजह से शक्तियों के केंद्रीकरण से राज्य में निरंकुशता को बढ़ावा मिलता है, जिससे क्या बढ़ता है, भ्रष्टाचार बढ़ता है और नागरिक क्या होते हैं, उत्पीड़ित होते हैं। इसी वजह से शक्तियों का क्या किया गया है, विकेंद्रीकरण किया गया है। केंद्रीकरण नहीं किया गया है बल्कि विकेंद्रीकरण किया गया। चीजें समझ में आ रही है। शक्तियों का विकेंद्रीकरण किया गया है, जिसकी वजह से लोगों को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि लोगों को इससे अधिकार मिल जाता है। पहले केंद्रीकरण था, जिसकी वजह से राज्य अपनी मनमानी कर सकते थे, जिसकी वजह से भ्रष्टाचार भी बढ़ता था और नागरिक उत्पीड़ित भी होते थे।
अगला एक प्रावधान और किया गया है, कौन सा प्रावधान है? वो ये है स्वतंत्र न्यायपालिका। इनका मतलब क्या होता है? नागरिकों की स्वतंत्रता की रक्षा संविधान के बाद यदि कोई करता है तो वो करती है न्यायपालिका। आपको कोई दिक्कत परेशानी होती है, आप फटाक से न्यायपालिका में पहुँचते हो, ठीक है, अदालत में पहुँचते हो। इसके लिए आवश्यक है कि न्यायपालिका स्वतंत्र और निष्पक्ष रूप से न्याय करे, ज़ाहिर सी बात वो करती भी है। आगे, न्यायपालिका ही नागरिक अधिकारों एवं मौलिक अधिकारों की रक्षा करती है। सिंपल सी चीज़ है, जो न्यायपालिका होती है नागरिक अधिकारों एवं मौलिक अधिकारों की रक्षा करती है। तो ये चार चीज़ें हैं जिसकी वजह से स्वतंत्रता को बचाया जा सकता है। नेक्स्ट टॉपिक की बात कर लेते हैं। अगला जो टॉपिक है, लिखा है उदारवादियों के अनुसार स्वतंत्रता। अब ये उदारवादी कौन है? उदारवादी व्यक्ति व्यक्ति वो हुआ करते थे जो स्वतंत्रता को ज़्यादा ध्यान में रखकर चीज़ों को बोला करते थे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, उदारवादियों के अनुसार स्वतंत्रता का अभिप्राय यह है कि मनुष्य के जीवन पर किसी स्वेच्छाचारी सत्ता का नियंत्रण नहीं है। स्वेच्छाचारी का मतलब होता है स्वेच्छा, देखो स्वेच्छाचारी मतलब कोई ऐसा, जैसे मान लो कि राजा, पहले क्या होते थे, राजा होते थे, तो राजा के पास ये अधिकार होता था कि वो अपनी चीज़ों को, अपने डिसीज़न को जनता पे क्या करे, लागू कर दे। क्योंकि पहले जनता राजा को सेलेक्ट नहीं करती थी, जनता राजा को सेलेक्ट नहीं करती थी, क्योंकि जो राजा होते थे वो वंशानुगत होते थे, राजा का बेटा राजा, राजा का बेटा राजा, राजा का बेटा राजा। तो उस टाइम पे राजा अपनी मनमानी प्रजा पे कर सकते थे। तो उस टाइम के जो राजा होते थे वो स्वेच्छाचारी होते हैं, यानी कि खुद के इच्छा से वो कार्य करते थे। लेकिन उदारवादी क्या कहते हैं? उदारवादी कहते हैं, उदारवादियों के अनुसार स्वतंत्रता का अभिप्राय यह है कि मनुष्य के जीवन पर किसी स्वेच्छाचारी सत्ता का नियंत्रण नहीं हो, स्वेच्छाचारी सत्ता का नियंत्रण नहीं हो और उसे अपने विवेक के अनुसार आचरण करने की स्वतंत्रता हो, यानी कि कोई भी किसी पे राज ना करे, बल्कि व्यक्ति अपने विवेक के अनुसार क्या कर सके, आचरण कर सके। उनका मानना है कि राज्य का कार्यक्षेत्र बढ़ने से व्यक्ति की स्वतंत्रता क्या होती है, सीमित होती है। कार्य क्षेत्र बढ़ने से व्यक्ति की स्वतंत्रता सीमित होती है, इसका मतलब क्या है? वही एग्जाम्पल जो मैंने पहले वीडियो में आपको बताया है कि जब स्टार्टिंग में क्या था, व्यक्ति क्या थे, आदि मानव थे, आदि मानव थे तो उनको ज्यादा दिक्कत होती नहीं थी, कहीं भी खाना, कहीं भी रहना, कहीं भी घूमना फिरना होता था। लेकिन जैसे जैसे मनुष्य जो डेवलप होते चला गया, उनको समझ में आने लगा कि जी ये मेरा देश है, ये मेरा राज्य है, इस राज्य में, इस जिले में, इस गाँव में, इस कॉलोनी में, इस घर में हम रहते हैं। तो जाहिर सी बात है, अगर आप इतनी सारी बाउंडेशन बना दोगे तो आपकी स्वतंत्रता लिमिट हो जाएगी, नहीं हो जाएगी। जैसे आप देखते हो पहले का जो व्यक्ति था वो किसी भी जगह पे जा सकता था, लेकिन आज के टाइम पे पता लगता है ये दूसरा देश है, ये दूसरा देश है, ये भारत बन गया है और ये अमेरिका बन गया है। तो भारत से अमेरिका में जाना है तो हमें वीजा लेना पड़ेगा। तो ये स्वतंत्रता सीमित हुई कि नहीं हुई? लेकिन पहले ऐसा कुछ था क्या? नहीं, व्यक्ति नाव के द्वारा कहीं पहुँच जाता था, कहीं भी रह लेता था, कहीं भी खा लेता था। जब खाना ही है, पेड़ पौधों से फ्रूट्स खाने हैं तो कहीं भी रह के खा लेगा। लेकिन जैसे जैसे कार्य क्षेत्र बढ़ेगा, सिंपल सी चीज है, स्वतंत्रता आपकी सीमित होती चली जाएगी। ठीक है। अच्छा, आगे मार्क्सवादी धारणा। मार्क्सवादी वो होते हैं जो समाजवाद पे ज्यादा ध्यान देते हैं। समाजवाद का मतलब क्या होता है कि भाई रोटी कपड़ा मकान गवर्नमेंट दे, सरकार दे, और बाकी सभी व्यक्तियों को क्या मिले, जॉब मिले। ठीक है, यहाँ पे कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जो अमीर होगा, मिडिल क्लास होगा, गरीब होगा, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं होगा, बल्कि जितने भी व्यक्ति होंगे वो क्या होंगे जी, समान होंगे। क्या होंगे? समान होंगे। ऐसे व्यक्तियों पर ऐसे जो विचारधारा रखते थे वो रखते थे मार्क्सवादी। तो मार्क्सवादी सामाजिक जीवन के ढांचे में उपलब्ध आर्थिक स्वतंत्रता को ज्यादा से ज्यादा महत्व देते थे। ठीक है, आर्थिक स्वतंत्रता को ज्यादा महत्व देते थे। जैसे स्वतंत्रता की मार्क्सवादी धारणा सभी लोगों के लिए इसके समान हितों की कामना करती है, यानी कि ये सभी के लिए सोचते हैं, सभी जितने भी लोग हैं उनके हितों की कामना करती है। इनका कहना क्या है कि वर्गों के बोझ से दबे बुर, बुर्जुआ समाज में उनके निहितार्थ विभिन्न वर्गों के लिए विभिन्न होते हैं। अभी इसका मतलब समझना, ये जो लाइन है बहुत हार्ड है, आपको समझना पड़ेगा, ध्यान से समझिएगा। वर्ग समझ में आता है, जो भी वर्ग बना रखे हैं पहले के टाइम पे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, इस तरीके से। अच्छा, आज के टाइम पे ये वर्ग किस हिसाब से काम करते हैं, अमीर वर्ग, गरीब वर्ग, ठीक है, मध्यम वर्ग, इस हिसाब से काम करते हैं। तो वर्गों के बोझ से दबे, यानी कि अमीरों से दबे हुए जो गरीब व्यक्ति हैं, बुर्जुआ समाज में, बुर्जुआ समाज का मतलब होता है वो समाज जो कि मिडिल क्लास हो या फिर मिडिल क्लास से ऊपर हो, बुर्जुआ समाज में उनके निहितार्थ विभिन्न वर्गों के लिए विभिन्न होते हैं। निहितार्थ का मतलब होता है जो कि दबी हुई विभिन्न वर्ग हैं उनके लिए अलग-अलग होता है। यानी कि सिंपल सा अगर मैं इस लाइन का मतलब आपको समझाऊं तो इनका कहने का मतलब ये है कि जो आज के टाइम का जो हमारा जो समाज है, क्या है, समाज है, समाज में जो गरीब वर्ग है वो अमीरों के, अमीरों के रुतबे से, ठीक है, अमीरों के रुतबों से वो दबे हुए हैं, ठीक है। इसीलिए जब तक पूंजीवादी व्यवस्था के स्थान पर, पूंजीवादी व्यवस्था किस पर, किस चीज पे ध्यान देती है कि जो जितना कमाएगा उतना ही खाएगा। अगर मैं दिन रात मेहनत कर रहा हूं तो जाहिर सी बात है मैं ज्यादा पैसा कमाऊंगा। अगर कोई व्यक्ति सिर्फ दिन में मेहनत करता है तो उसी टाइम का पैसा कमाएगा, और कोई व्यक्ति करता नहीं है तो वो व्यक्ति कमाएगा ही नहीं। यानी कि पूंजीवाद व्यवस्था निजी चीजों पर ज्यादा ध्यान देती है कि जो जितना कमाएगा, जितना काम करेगा, उतना अमीर बनेगा। लेकिन समाजवादी व्यवस्था क्या, क्या कहती है, सभी को काम करना है, चाहे वो गरीब हो अमीर हो, सबको काम करना पड़ेगा और सबको समान रूप से रहना है। तो जो मार्क्सवादी व्यवस्था है, मार्क्सवादी ये बोलते हैं कि हम पूंजीवाद पे ध्यान नहीं देते हैं, बल्कि किस चीज पे देते हैं, समाजवाद पर ध्यान देते हैं। तो इनका क्या कहना था, इनका कहना ये था, इसीलिए जब तक पूंजीवादी व्यवस्था के स्थान पर समाजवादी व्यवस्था नहीं आ जाती तब तक वास्तविक स्वतंत्रता संभव नहीं है। ये मार्क्सवादी ये बोलते हैं कि भाई सभी को स्वतंत्रता का अधिकार है, तो यहाँ पे कोई भी अमीर गरीब व्यक्ति नहीं होना चाहिए। जबकि पूंजीवादी व्यवस्था ये व्यवस्था होती है जो कि जो जितना करेगा, जो जितना कमाएगा, उतना ही खाएगा, उतना ही पैसा रखेगा अपने पास, ठीक है। ये पूंजीवादी व्यवस्था कहती है। लेकिन मार्क्सवादी व्यवस्था वो व्यवस्था होती है जो ये कहती है कि पूंजीवाद की जगह पे साम्यवादी व्यवस्था होना चाहिए, जिसकी वजह से हमें वास्तविक जो स्वतंत्रता है वो मिल पाए। चीजें समझ में आ रही है? एक बार और ध्यान से देखना, जो जितनी भी चीजें मैंने बताई है उन चीजों को ध्यान से देखोगे समझ में आ जाएगा। एक बार और मैं बता देता हूँ, मार्क्सवादी व्यवस्था वो व्यवस्था होती है, उनकी धारणा क्या थी, उनकी धारणा ये है कि हमें सभी के लिए काम करना है, समाज में कोई भी अमीर, कोई भी गरीब, कोई भी मध्यम वर्ग नहीं होना चाहिए, बल्कि सब लोग समान होने चाहिए। इनका कहना क्या था, पूंजीवादी व्यवस्था के स्थान पर जब तक समाजवादी व्यवस्था नहीं आ जाती तब तक वास्तविक स्वतंत्रता हमें संभव नहीं है, यानी कि नहीं मिल सकती, ठीक है। लास्ट टॉपिक की बात कर लेते हैं। लास्ट टॉपिक क्या है हमारा, नागरिकों की स्वतंत्रता को बनाए रखने में राज्य की क्या भूमिका है, यानी कि राज्यों की क्या भूमिका होती है। तो पहला चीज तो ये है लोकतांत्रिक शासन। लोकतांत्रिक शासन से हमें क्या मिलती है, स्वतंत्रता मिलती है, क्योंकि सभी व्यक्ति पावरफुल होता है, सबका अपना अपना वोट होता है। जनता चाहे तो किसी सरकार को बना भी सकती है, जनता चाहे किसी सरकार को गिरा भी सकती है। मौलिक अधिकार मिला है लोगों को, जिसकी वजह से स्वतंत्रता बनी रहती है। कानून का शासन है, अगर किसी के स्वतंत्रता का हनन हो रहा है तो कानून सपोर्ट करती है। न्यायपालिका की स्वतंत्रता है, अगर कानून भी नहीं साथ दे रही है तो न्यायालय में चले जाओ, न्यायालय आपका साथ देगी, ठीक है। आगे शक्तियों का विकेंद्रीकरण है, विकेंद्रीकरण सभी को शक्तियां मिली हुई है, सारे लोग बराबर है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है जब सारे लोग बराबर है तो स्वतंत्रता सभी को है। शक्तिशाली विरोधी दल, आपको पता है कि अगर सरकार कोई गलत काम करती है तो विपक्षी दल तुरंत तैयार हो जाती है, तो इसी को विरोधी दल बोलते हैं, ठीक है। और अगर सरकार अपनी मनमानी कर रही है तो जनता के पास पावर है कि जनता उस सरकार को गिरा भी सकती है, ठीक है। आगे आर्थिक समानता, अगर आर्थिक समानता है तो जाहिर सी बात है नागरिकों के पास स्वतंत्रता तो होगी होगी, क्योंकि आपको पता है कि राज्य आर्थिक स्वतंत्रता देती है, जैसे राशन सभी को समान रूप से मिलता है, ठीक है, कोई भी गवर्नमेंट की योजनाएं होती है सभी को समान रूप से मिलती है, इस तरीके से, ठीक है, बशर्ते लेवल यानी कि वर्ग को देख कर दी जाती है, ठीक।
आगे, विशेषाधिकार न होना। विशेषाधिकार न होने का मतलब क्या है? किसी को इंपॉर्टेंस नहीं देता है राज्य, जो जिस हिसाब से उसके साथ उसी हिसाब से व्यवहार करता है। आगे, जागरूक जनता, जनता जागरूक है। क्यों जागरूक है? क्योंकि विभिन्न प्रकार की चीजों को पढ़ रहे हैं, शिक्षा मिल रही है, तो जाहिर सी बात है हम जागरूक तो होंगे ही होंगे। इसकी वजह से नागरिकों की स्वतंत्रता बनी रहती है। और लास्ट में लिखा है कि स्वतंत्र मीडिया, अगर मीडिया स्वतंत्र है तो जाहिर सी बात है अगर मीडिया स्वतंत्र है तो विभिन्न प्रकार की जो चीजें हैं स्वतंत्रता के प्रति लोग अब जागरूक रहेंगे, क्योंकि मीडिया हर एक चीज को उजागर करती है। तो ये थी आपकी स्वतंत्रता के ऊपर वीडियो। चैप्टर पूरा कंप्लीट हो गया। I hope so आपको सारा चीज समझ में आया होगा। कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो किसी प्रकार की, तो आप चीज बताइएगा। बाकी मेरे तरफ से हर एक चीज समझाने की पूरी कोशिश की गई है। I hope so समझ में आया होगा। बाकी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच. और नोट्स पाना है तो सिंपल चीज है, इस नंबर पे आप मैसेज कीजिए, आपको वहां से मिल जाएगा। और आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन हो सकते हैं, जहाँ पे आपको अपडेट धीरे धीरे मिलते रहते हैं। ठीक है, सभी वीडियोस के लिंक आपको वहां पर फटाक से मिल जाते हैं। बाकी वीडियो कैसी लगी लाइक करके बताएं, अपने फ्रेंडों में शेयर कर दें। चैनल पे नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। अभी के लिए टेक केयर, बाय बाय।